राज़ गादेगा दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ एक साल हुए हमने भारत जोड़ो यात्रा गन्या कुमारी से कश्मीर तक 4000 किलोमेटर चली समुतर के तक से हम शुरू हुए हिमालय की भर्फों तक हमारी यात्रा गई और यात्रा के अंदर से एक नारा आया एक व्यक्ति आया दोड़ता हुआ ऐसे ये भीड है उस भीड में से एक व्यक्ति आया दोड़ता हुआ मेरे सामने कड़ाओ कैसे कहता है राहुल जी मैं जानता हूँ आप क्या कर रहे हो मैंने पूछा बहिया बताओ मैं क्या कर रहा हूँ कहता है राहूल जी आप नफरत के बाजार में मुहबत की दुकान खोड़े लिक रहे हूँ हमारा सबसे पहला और सबसे जरूरी काम जो हिंदुस्तान में नफरत बहलाई गई है जो भाई को भाई से लड़ाया गया है इसके किलाफ हमें खड़ा होना है मिलके खड़ा होना है और ये देश जो है ये नफरत का नहीं है ये मुहबत का देश है तो पहली लड़ाई नफरत को खतम करने की लगाई है मैं आपसे पूछता हूँ नफरत को नफरत से काता जाता है नहीं नफरत को सिर्फ महपत काच सकती है सहीबाद नफरत को किस चीज़ से काता जाता है सुनानी मैंने ये महपत से काता जाता है और हम इनकी नफरत को मौपत से मिटाएंगे अब यात्रा पे जब मैं चल रहा था लोगों ने मुझे कहा कि राउल जी आप चार अजार किलोमिटर चल रहे हो मैं उनसे पूछता था भाईया आप मुझे बताओ इस नफरत का कारण क्या है मुझे कहते थे राउल जी इस नफरत का सबसे बड़ा कारण है कि हिंदुस्तान में अन्याए फैल रहा है गरीबों को अन्याए किसानों के गिलाप अन्याए मजदूरों के गिलाप अन्याए महिलाओं के गिलाप अन्याए अगर आप गरीब हो आपके साथ चौपिस गंटा इस देश में अन्याई होगा तो नफरत का कारण अन्याई है और इसलिए हमने भारा चोड़ो यात्रा में अन्याई शप्त जोड़ दिया है अब यहां भीर से मैं पूछना जाता हूँ इस देश में पिछले वर के कितने लोग हैं? पचास परसेंट पचास परसेंट इस देश में गलित वर के कितने लोग हैं? पंदरा परसेंट इस देश में माइनॉरिटी सारी की सारी मिलादो मुसल्मान सीख इसाही कितने हैं? जैन कितने हैं? पंदरा परसेंट पचास और पंदरा कितना हुआ? पेशट और पंद्रा कितना हुआ उसमें 8% आदि वह जोड़तों कितना हुआ कितना हुआ 80 उस्तान के सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट निकालो उनके मालिकों की लिस्ट निकालो और आपको दिखेगा कि 88% मेंसे एक मालिक नहीं है आपका आप फिर senior company की management की लिस्ट निकालो उसमें दिखेगा 88% से एक senior management में आपका नहीं है फिर media में लाओ media की company की मालिकों की लिस्ट निकालो 80% का एक भी media का मालिक ने एक भी media में मालिक ने media के बड़े-बड़े पत्रकारों की लिस्ट निकालो 88% का एक वहाँ पे नहीं मिलेगा प्राइवेट हस्पतालों की लिस्ट निकालो वहाँ नहीं मिलेगा प्राइवेट कॉलेज उनिवाइसिटी की लिस्ट निकालो वहाँ नहीं मिलेगा तो आप लोग हो वहाँ आपके लोग है का मैं बताता हूँ आपके लोग मंद्रेगा की लिस्ट में होंगे, आपके लोग मज़़ूरी करते हैं, यही हमें बदलना है, यही नियाए समाजिक नियाए का मतलब है, बाई और बेनो हिंदुस्तान के बज़ेट को 90 लोग बाठते है, सबसे बड़े आये सबसर, मैंने इनकी लिस्ट निकाली 90 में से 3 पिछले वर्के हैं, 3 दलित वर्के हैं, 1 आदिवासी वर्का है, और अगर 100 रुपे बज़ेट में खर्च होता है, तो आप सब लोग मिला कर 6-7 परसेंट बज़ेट की भाविदारी रखते हो, तो सच्चाई है कि हिंदुस्तान में लंबे लंबे बाशन चलते हैं अगर जो गड़ी वर्के हैं, पिछले लोग हैं, धलित हैं, माइनॉरिटी के लोग हैं, आदिवासी लोग हैं, उनकी इस देश में भागिदारी है ही नहीं, और यही इंडिया गटबंदन का लक्षे, हम समाजिक नियाए के लिए लग रहे हैं, आर्थिक नियाए के लिए लड़ रहे हैं, किसानों के लिए लड़ रहे हैं, किसानों को सिर्फ एक चीज चाहिए, उन्होंने कहा है कि हमें लीगल MSP दे दीजिए, मैंने सरकार कहती हैं कि हम आपको लीगल MSP नहीं देंगे, लीगल MSP आपको नहीं मिलेगी, इंडिया गटबंदन ने, कॉंगरेस प MSP दिलवा देंगे, एक मिनट में लगेगा, तो यह न्यार की लवाई है, महुपत की दुकान खुलनी है, और मैं अकिलेशी को समाजवादी पार्टी के सब सारे करताओं को, सब सो बढ़ाई देता हूँ, अब हम मिलके लड़ रहे हैं, और यहां हमारी जीद होगी, अन्ह प्रेहें, नमस्काः